कक्षा बारह रसायन विज्ञान के दस महत्वपूर्ण प्रश्न। ध्यान दें, ये प्रश्न सामान्य रूप से पूछे जाने वाले प्रश्नों के आधार पर तैयार किए गए हैं। आपके पाठ्यक्रम और परीक्षा पैटर्न के अनुसार प्रश्न भिन्न हो सकते हैं। वन, राउल्ट का नियम क्या है? इसके अनुप्रयोग बताइए। यह नियम विलायनों के वाष्प दाब से संबंधित है। अनुप्रयोग, अणुभार ज्ञात करना, अशुद्धियों का प्रभाव आदि। दो, अर्धकोशिका और गैल्वानी सेल में क्या अंतर है? अर्धकोशिका में ऑक्सीकरण या अपचयन में से केवल एक प्रक्रिया होती है, जबकि गैल्वानी सेल में दोनों होती हैं। गैल्वानी सेल विद्युत धारा उत्पन्न करता है। थ्री, अभिक्रिया की दर को प्रभावित करने वाले कारक क्या हैं? तापमान, सांद्रता, उत्प्रेरक, सतह का क्षेत्रफल आदि। चार, संतुलन स्थिरांक केसी क्या है? इसका महत्व बताइए। किसी अभिक्रिया में अभिकारकों और उत्पादों की सांद्रता के अनुपात को संतुलन स्थिरांक कहते हैं। यह अभिक्रिया की दिशा और मात्रा को बताता है। पांच, कार्बनिक यौगिकों के वर्गीकरण के आधार बताइए। कार्यात्मक समूह, हाइड्रोकार्बन श्रृंखला आदि। छह, हेलोएल्केन और हेलोएरीन में क्या अंतर है? हेलोएल्केन में हेलोजन परमाणु एल्केन के साथ जुड़ा होता है, जबकि हेलोएरीन में बेंजीन वलय के साथ। सात, अणु कक्षक सिद्धांत क्या है? ये सिद्धांत अणु में इलेक्ट्रॉनों के व्यवहार को समझाता है। आठ, डीएनए और आरएनए में क्या अंतर है? संरचना, कार्य आदि में अंतर। नौ, पॉलीमर क्या है? उनके प्रकार बताइए। उच्च अणुभार वाले यौगिक, प्रकार, प्राकृतिक और संश्लेषित। दस, पर्यावरण प्रदूषण के प्रमुख कारण क्या हैं? औद्योगिक अपशिष्ट, वाहन, कृषि आदि। अधिक जानकारी के लिए आप इन विषयों पर गहराई से अध्ययन कर सकते हैं। यदि आपके मन में कोई विशिष्ट प्रश्न है तो बेझिझक पूछें। अतिरिक्त संसाधन। यूट्यूब, कक्षा बारह रसायन विज्ञान के कई चैनल पर व्याख्यान और प्रश्न उपलब्ध हैं। ऑनलाइन पाठ्य सामग्री, कई वेबसाइटों पर मुफ्त अध्ययन सामग्री उपलब्ध है। पाठ्यपुस्तकें, एनसीईआरटी की पाठ्यपुस्तकें बहुत उपयोगी होती हैं। मुझे उम्मीद है कि ये प्रश्न आपके लिए उपयोगी होंगे।